नमस्कार, मैं हूं लेखा नोफ, आप देख रहे हैं VimarshNews. लालू प्रसाद यादव के सबसे छोटे बेटे tejashwi yadav की शादी उनके बचपन की मित्र risel के साथ बिना किसी तामझाम के संपन्न हो गई। चर्चा छिड़ी कि risel ईसाई है, बाद में पता चला कि risel ने धर्म परिवर्तन करके हिंदू धर्म अपना लिया। tejashwi yadav की शादी सोशल मीडिया से लेकर अखबारों की सुर्खियों में छाई रही। अब तेजस्वी की शादी उनके मामा sadhuyadav के बयानों के चलते सुर्खियों में है। देखिए पूरी रिपोर्ट।
बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम, बिहार विधानसभा में विरोधी दल के नेता लालू प्रसाद यादव के उत्तराधिकारी tejashwi yadav की शादी उनके बचपन की मित्र risel से हो गई, तो इसमें बुरा क्या है? risel ईसाई थी, इससे भी दो बचपन के मित्रों के प्यार पर क्या असर पड़ेगा? खबर यह भी आई कि risel ने प्यार का सम्मान किया और हिंदू धर्म अपना लिया। हालांकि उसके धर्म परिवर्तन करने के बारे में परिवार से कोई पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन यह सब जाहिर हुआ है कि दोनों का विवाह हिंदू रीति रिवाज से संपन्न हुआ है। तेजस्वी की शादी बेहद गुप्त तरीके से सादे समारोह में संपन्न हुई। पहले सगाई की बात थी, लेकिन कुछ ही देर में पता चला कि विवाह भी संपन्न हो गया। परिवार की ओर से बताया गया कि लालू यादव के स्वास्थ्य की वजह से यह विवाह दिल्ली से संपन्न हुआ। इस शादी में ऐसा कुछ नहीं हुआ कि इस पर कोई विवाद हो। बिहार में मुख्यमंत्री से लेकर सबने वर वधू को बधाई एवं आशीर्वाद दिया। लालू की बड़ी बेटी से लेकर दूसरी अन्य बेटियों की शादी के बनिस्बत यह शादी सादे समारोह के साथ संपन्न हुआ। तब आखिर क्या बात है कि राबड़ी के एक भाई sadhuyadav आपे से बाहर हो रहे हैं। लालू से लेकर जगदानंद से लेकर परिवार के बेटे बेटियों पर हत्थे से उखड़ खड़े हुए हैं। जरा सुनिए साधु क्या बोल रहे हैं।
बात है, यही तो रोना है, यही तो दुखद है कि जो अपने परिवार के बारे में सोचा और समाज के परिवार के बारे में नहीं सोचा, जमात के बारे में नहीं सोचा, एक आदमी के चलते पूरा समाज या पूरा बिहार या पूरा जमात को छोड़ दिया ये लौंडा। एक आदमी, एक लड़की के चलते। इसमें क्या खासियत था, क्या खासियत था? इसलिए ये अपनी कुर्बान, अपने कमजोरी को ये बिहार पर मढ़ दिया, बिहार के लोगों पर मढ़ दिया, हिंदू समाज पर मढ़ दिया, यादव समाज पर मढ़ दिया, कलंकित किया है। इसलिए इसको बहिष्कार होना चाहिए हर स्तर पर कि बेटियों के शादी ज़्यादा ज़्यादा में करेंगे और लड़का की शादी क्रिश्चियन में करेंगे। यही समाज गवाही देता है क्या? यही समाज में अगुआ बन रहे हैं क्या? इसलिए इसको पूरा बहिष्कार करना है।
यादव समाज क्या लगता है कि फिर?
यादव समाज बहिष्कार करेगा, किसी का बधुआ मजदूर नहीं है यादव, पूरा बहिष्कार करेगा। कोई बचपन का दोस्त नहीं है, रखेल है।
कोई बचपन का दोस्त नहीं है, बचपन का दोस्त है, फालतू बकवास कर रहा है, बचपन का दोस्त है। बियर पीने वाली या बियर के बोतल लेकर या फोटो खिंचाने वाली जो फोटो वायरल हुआ है, बोला विधानसभा में कि सेल्फी लेने हमारे साथ कोई आ गया, क्यों छुपा कर रखा आठ वर्षों तक, ओपन क्यों नहीं किया और ढोल बजा के क्यों नहीं शादी किया? मुंह छुपा के भाग रहा है, फायर में शादी हो रहा है, फार्म में, बिहार में क्यों नहीं किया? इसलिए ऐसे लोगों से सतर्क रहने की जरूरत है। बिहार के जदुवंशी भाइयों और हिंदू भाइयों से अपील है कि इसको बहिष्कार करो, जूता मारो। उसका कौन अधिकार दिया है हमारे सम-, हम, हमारे जमात में, हमारे जात में बात करने वाला? वो कौन होता है जगदानंद सिंह? पार्टी कार्यालय से बाहर किया जाएगा उसका। मेरा खून पसीना लगा है पार्टी में, मुझे दर्द है, हमने पार्टी को सींचा है। जगदानंद का बाप का पार्टी है क्या? अब बोलेंगे जगदानंद तो सब इलाज हम लोग कर देंगे, ताला मार देंगे हम लोग RJD कार्यालय में, दिखा देंगे शक्ति हम क्या है। जगदानंद बहस कर हम लोग चुप है तो इसका मतलब क्या है? जो जो गलत काम करेगा उसको बहिष्कार किया जाएगा।
जिस तरह की राजनीति लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार के लोग करते रहे हैं, उसमें इस विवाद के लिए कोई जगह थी ही नहीं, बल्कि यह कोई आवश्यक नहीं था कि रसेल अपना धर्म परिवर्तन करे। बताया जा रहा है कि दोनों पटना rabridevi के घर आ रहे हैं और लालू तेजस्वी के समर्थक वर वधू के स्वागत की जोरदार तैयारी भी कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि 14 जनवरी के बाद कभी अनुकूल समय देखकर रिसेप्शन भी होगा। अब जरा नज़र डालते हैं बिहार के चर्चित लोगों के विवाहों पर, जो विवाह अंतर्धार्मिक और अंतर्जातीय हुए। बिहार की राजनीति में लगभग पाँच दशकों से सक्रिय चर्चित बीजेपी के नेता सुशील कुमार मोदी ने अपने क्रिश्चियन मित्र से विवाह किया। उनकी पत्नी ने धर्म परिवर्तन नहीं किया और वह अपनी मान्यताओं के साथ उस परिवार में रह रही हैं। जब उनकी शादी हुई थी उस समय राम मंदिर का मसला राजनीति के एजेंडे पर था। दूसरा उदाहरण है राजद में प्रथम स्तर के पहली पंक्ति के नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी का। अब्दुल बारी सिद्दीकी ने अपने हिंदू मित्र नूतन के साथ विवाह किया था। नूतन और अब्दुल बारी सिद्दीकी की शादी सफल शादी में गिनी जाती है। अब तो मोदी और सिद्दीकी की संतानों की भी शादी हो रही है। कुछ अंतर्जातीय विवाह करने वाले लोग भी हैं, जैसे श्याम रजक। श्याम रजक की शादी भी सफल शादी कही जाएगी। लालू प्रसाद यादव और राबड़ी ने अपने सात बेटियों का विवाह कर दिया। मीसा भारती उनमें से बड़ी हैं। उनके जन्म और लालू यादव के मीसाबंदी के रूप में जेल में रहने के प्रसंग से उनका नाम मीसा रखा गया था। उनकी शादी के समय अतिरेक खर्च और तामझाम को लेकर बड़ी निंदा हुई थी, परंतु उस समय यह बात भी कही गई कि बेटी के विवाह के समय इस तरह विवाद करना उचित नहीं है। मीसा के विवाह के समय साधु तथा राबड़ी भाइयों ने अपने अपने द्वार पर बड़े-बड़े होर्डिंग लगाए थे। साधु के द्वार पर लिखा गया था कि मामा का प्यार भगिनी के लिए। यह सब दिखावा इसलिए किया गया कि यह जाहिर हो कि एक अणे मार्ग स्थित लालू यादव की निवास के पास ही sadhuyadav का निवास है। पूरा इलाका राजमार्ग बन गया था। बाद में अन्य बेटियों के विवाह के समय तामझाम और दिखावे में तुलनात्मक रूप से कमी आई। लालू प्रसाद के परिवार में जब भी कोई शादी हुई वह चर्चा में रही। लालू ने अपने बड़े बेटे तेज प्रताप की शादी ऐश्वर्या राय से की। तेज प्रताप बिहार के पूर्व मंत्री हैं, अभी विधायक हैं। तेज प्रताप अतिरंजित व्यवहार की वजह से बीच-बीच में विवाद में आते रहे हैं। तेज प्रताप यादव की शादी भी खूब चर्चा में रही है। तेज प्रताप की शादी में राजनीतिक गठबंधन जैसी चर्चा चली। दरोगा राय के पुत्र चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या की पढ़ाई लिखाई ठीक ढंग से हुई है, लेकिन परिवार के अंदर के कारणों से और संभवतः तेज प्रताप की वजह से यह शादी टूटने के कगार पर है। बहरहाल एक बार फिर लालू के परिवार में एक और शादी चर्चा में है और इस बार लड़ाई मामा और भगना के बीच है। तेज प्रताप ने आपसे थोड़ी देर पहले ये कहा है कि आ रहा हूं तो आपका होश ठिकाने लगा दूंगा। ये बात अपने मामा के लिए कही है और जैसे ही sadhuyadav ने यह बात सुनी उन्होंने कहा, मेरा कोई भगना नहीं, मेरी बहन भी नहीं, जाके राबड़ी से पूछो वो किस जाति की है। तो आप भी इस शादी पर नज़र अगर रख रहे हैं और इस चर्चा में आप शामिल हैं तो लुत्फ उठाइए, देखिए कुछ और कुछ होने जा रहा है।